इस video में आपको कुल सात नए चेंजेस के बारे में बताने वाला हूं जो हमें upcoming pro kabaddi season 10 में देखने को मिलेगा, और साथ ही में तीन और ऐसे चेंजेस के बारे में बात करेंगे जो ऑलरेडी पिछले सीजन यानी कि PKL 9 में हो चुका है। And I am pretty sure कि ये तीन नए चेंजेस जो PKL 9 में हुआ था वो किसी ने नोटिस नहीं किया है। ओवरऑल ये video बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो video के आखिर तक बने रहिए। So let's start this video. Number one, home legs of all 12 teams is back. जैसे कि pro kabaddi का शेड्यूल रिलीज हो ही चुका है एंड उस शेड्यूल से ये चीज़ पता चल चुका है कि इस बार होम लेग में pro kabaddi होने वाला है। पिछले दो सीजन से हमें होम लेग देखने को नहीं मिला था एंड लास्ट टाइम हमें सीजन सात में होम लेग देखने को मिला था, यानी कि सभी जो बारह टीमें हैं, Bengaluru Bulls, Bengal Warriors, Dabang Delhi, Gujarat Giants, Haryana Steelers, Jaipur Pink Panthers, Patna Pirates, Puneri Paltan, Telugu Titans, Tamil Thalaivas, U Mumba और यूपी योद्धास, ये सभी टीमों के होम लेग्स में मैचेस हो गए। बंगाल की टीम कोलकाता में मैचेस खेलेगी एंड uh, मतलब हर एक टीम चार चार अपने मैचेस खेलने वाली है अपने होम ग्राउंड में, जो बहुत ही अच्छी बात है एंड जो फैंस है वो अपने होम टीम यानी कि सपोर्ट कर सकते हैं। सो ये पहला ऐसा चेंज है जो हमें pro Kabaddi Season 10 में देखने को मिल रहा है, जो बहुत ही अच्छा चेंज है। नंबर दो की बात की जाए तो नंबर दो है कि इस बार टोटल 12 वेन्यूज पे pro kabaddi का दसवां सीजन होने वाला है। अगर आपने पहला अपडेट जाना तो दूसरा तो आपको पता चल ही गया होगा। अगर सभी टीम के होम लेग है तो हर एक टीम के होम लेग में मैचेस हो गए तो 12 वेन्यूज पे ही pro kabaddi के मैचेस होने वाले इस सीजन। अब Pro Kabaddi Season 8 में एक ही वेन्यू पे पूरा सीजन कराया गया था, जो यहाँ पे बेंगलुरु है। Pro Kabaddi Season 9 में तीन वेन्यूज पे पूरा सीजन कंडक्ट हुआ था। पहले पुणे, हैदराबाद, बेंगलोर, बेंगलोर से स्टार्ट हुआ, फिर पुणे शिफ्ट हुआ, फिर हैदराबाद के गाचीबोली इंडोर स्टेडियम में मैचेस हुए। एंड इस बार का pro kabaddi टोटल 12 वेन्यूज पे होने वाला है एंड साथ ही साथ प्लेऑफ इन 12 में से किसी एक वेन्यू पे होगा। नंबर तीन की बात की जाए तो नंबर तीन है कि इस बार हमें ट्रिपल हेडर देखने को नहीं मिलेगा। अनफॉर्चुनेटली इस बार ट्रिपल पंगा नहीं होगा। Pro Kabaddi Season 8 में ट्रिपल पंगा इंट्रोड्यूस किया गया था Mashal Sports के द्वारा, जो बाकी कई सारे ऐसे फैंस हैं जिनको काफ़ी पसंद आया। ये जो नया कॉन्सेप्ट है ट्रिपल पंगा, एक दिन में टोटल तीन मैचेस कराए जाते थे। Pro Kabaddi Season 9 में भी फॉलो हुआ, लेकिन इस बार नहीं फॉलो होगा। इसका मेन रीजन यही है कि इस बार का सीजन लंबा है एंड दिन में तीन मैचेस कराए गए तो वो मज़ा नहीं उठा पाएंगे जितने फैंस है। तो इस बार हमें दिन में एक मैच एंड साथ ही साथ किसी दिन हमें दो मैचेस देखने को मिलेंगे। ट्रिपल पंगा शायद से Pro Kabaddi में बाय हो चुका है एंड शायद से दोबारा ना लौटे।
इसी के साथ यहाँ पे चौथे नए चेंजेस की बात की जाए तो टाइमिंग में भी हमें बदलाव देखने को मिला है। अब तक हमें pro kabaddi के मैचेस पहला मैच साढ़े सात बजे से देखने को मिलता था, दूसरा मैच साढ़े आठ बजे देखने को मिलता था। तो जो pro kabaddi के मैचेस है वो यहाँ पे आधा घंटा और बढ़ा दिया गया है, यानी कि जो मैचेस साढ़े सात बजे से शुरू होते थे वो अब आठ बजे से देखने को मिलेगा। तो जिनको भी मैचेस देखने रात आठ बजे से पहला मैच खेला जाएगा एंड जिस दिन डबल हेडर होगा दिन का दूसरा मुकाबला रात के नौ बजे खेला जाएगा। पांचवें नए बदलाव की बात की जाए तो पांचवा बदलाव लाइव स्ट्रीमिंग के रिलेटेड है। जैसे कि आपको पता है कि अभी एशिया कप एंड साथ ही साथ ongoing ICC cricket world cup free Disney plus Hotstar पे लाइव दिखाया जा रहा है एंड pro kabaddi भी Star Sport and Disney plus Hotstar पे आता है। एंड इस बार का pro kabaddi सीजन हमें फ्री लाइव देखने को मिल जाएगा ऑन डिज्नी प्लस हॉटस्टार के एप्लीकेशन पे। तो जितने भी kabaddi फैंस है बहुत ही अच्छी बात है, बिकॉज ये कंफर्म हो चुका है कि इस बार का जो pro kabaddi का सीजन है वो आप मोबाइल में फ्री देख सकते हो। शायद से जो जिनको भी वेबसाइट से देखना है उनको सब्सक्रिप्शन की जरूरत पड़ेगी, ज़्यादातर मोबाइल से देखते हैं तो वो यहाँ पे इस बार का PKL सीजन फ्री में आनंद उठा सकते हैं। सिक्स्थ नए बदलाव की बात की जाए तो छठवां नया बदलाव हमें सीसीपी को देखने को मिल जाएगा। सीसीपी क्या मतलब? कोविड कंटिजेंसी प्लेयर इस बार नहीं होने वाला है। पिछले दो सीजन से हमें देखने को मिलता था हर एक टीम कोई ना कोई प्लेयर को एज अ सीसीपी साइन करती थी एंड ये किस लिए इस्तेमाल होता था, अगर कोई प्लेयर कोविड के कारण अफेक्ट हो गया, मैचेस नहीं खेल पाता था तो उसके जगह पे वो प्लेयर रिप्लेस कर लेता था। एंड इस बार कोविड तो खत्म हो चुका है तो ये जो कॉन्सेप्ट है सीसीपी का वो इस बार नहीं फॉलो होगा एंड इस बार देखने को नहीं मिलेगा। सातवें चेंजेस की बात की जाए तो शायद से इस बार हमें सेरेमनी देखने को मिल सकता है। जैसे कि आपको पता है कि pro kabaddi अपने दसवें साल में एंटर कर चुका है एंड ऑक्शन में लोगों का इवेंट हुआ था, लोगो लॉन्च का सेरेमनी हुआ था एंड इस बार लीग स्टार्ट होने से पहले कुछ स्पेशल हमें सेलिब्रेशन इवेंट यानी कि ओपनिंग सेरेमनी देखने को मिल सकता है। अब इसमें मैं श्योर नहीं हूँ कि ये होगा या फिर नहीं होगा, या फिर सेलिब्रेट करने का एक और तरीका है कि कुछ स्पेशल टाइप का मैच कराया जाए, जैसे कि pro kabaddi सीजन सेवन में ऑल स्टार्स का मैच देखने को मिला था, एक तरफ इंडिया सेवन थी, दूसरी तरफ वर्ल्ड सेवन टीम थी। तो इस टाइप का कुछ नया टाइप का हमें सेलिब्रेशन pro kabaddi का दसवां साल का किया जा सकता है। I am pretty sure कि कुछ ना कुछ नया हमें देखने को मिलेगा pro kabaddi के मैच स्टार्ट होने से पहले। तो ये सात नए चेंजेस थे जो हमें अपकमिंग PKL Season 10 में देखने को मिलेगा। एंड एक चीज में थोड़ा डाउट है जो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, शायद से प्लेऑफ के शेड्यूल में चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। इस बार pro kabaddi ने यानी कि Mashal Sports ने, ऑर्गेनाइजर्स ऑफ पीकेएल ने पीकेएल का जो शेड्यूल है प्लेऑफ का वो रिलीज नहीं किया है। Pro Kabaddi Season 8 में हाफ शेड्यूल रिलीज हुआ था सबसे पहले सीजन नाइन में भी हाफ शेड्यूल रिलीज हुआ था एंड इस बार pro kabaddi season 10 से पहले पूरा लीग स्टेजेस के शेड्यूल रिलीज कर दिया गया है, लेकिन प्लेऑफ के शेड्यूल नहीं आया है, तो शायद से कुछ चेंजेस देखने को मिल सकता है या फिर वेन्यू अभी भी फाइनलाइज ना हो कि कौन सा आइडियल होगा, तो सभी होम लेग होने के बाद शायद से डिसाइड किया जाए, तो इसमें कुछ चेंजेस शायद से देखने को ना मिले स्टिल, लेकिन थोड़ा डाउट है कि इसमें कुछ नया देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे बात करें वो तीन मेजर चेंजेस के बारे में जो pro kabaddi season 9 में ऑलरेडी हो चुका है एंड बहुत सारे जन ने नोटिस नहीं किया था। इससे पहले मैं आपको बता दूं pro kabaddi को अब एक महीने से भी कम का समय बचा हुआ है एंड pro kabaddi को लेकर डेली कुछ ना कुछ अपडेट्स आ रहे हैं। टीम्स कैंप स्टार्ट कर चुकी है, कैंप के रिलेटेड भी अपडेट्स आ रहे हैं। अभी नेशनल गेम्स कल से शुरू होने वाला है, तो आपको हर एक अपडेट सबसे पहले जानना है तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। Most of the kabaddi fans already join कर चुके हैं, आपने ज्वाइन नहीं किया है तो बहुत कुछ आप मिस कर रहे हो, तो फटाफट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, लिंक पे क्लिक कीजिए, ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports universe seven search करके ज्वाइन कर सकते हैं। कबड्डियंस फटाफट जाके Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, बहुत कुछ कंटेंट आपको आगे देखने को मिलेगा यूट्यूब चैनल पे भी एंड Telegram चैनल पे भी। बात करते हैं तीन मेजर चेंजेस के बारे में जो PKL 9 में हुआ था। सबसे पहला चेंज तो लॉबी रूल का था, जो मोस्ट ऑफ द फैंस को पता चली गया होगा कि लॉबी रूल में हमें बदलाव देखने को मिला जब वो नबी बख्श का कंट्रोवर्शियल रेड हुआ था बेंगलुरु बुल्स में सीजन आठ के दौरान। तो लॉबी रूल में यही चेंज हुआ है कि जैसे ही कोई रेडर लॉबी में जाता है तो उसी समय पे जो रेड है वो यहाँ पे एंड हो जाएगा, देन कोई भी डिफेंडर जाए वो काउंट नहीं किया जाएगा। यही लॉबी रूल में सुधार किया गया। दूसरे चेंजेस की बात की जाए तो अब जो टीम है वो टोटल 14 प्लेयर्स को स्टार्टिंग सेवन में इंक्लूड कर सकती है। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि आपको पता है कि स्टार्टिंग सेवन में स्टार्टिंग सेवन के साथ ही साथ कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर्स के नाम भी इंक्लूड करना पड़ता है जिसमें सब्स्टिट्यूट प्लेयर्स शामिल होते हैं। तो पहले क्या था, pro kabaddi season 8 तक सात प्लेयर स्टार्टिंग सेवन में है एंड पांच सब्स्टिट्यूट प्लेयर्स है जिन्हें सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पे यानी कि pro kabaddi season 9 से क्या चेंजेस किए गए, सात प्लेयर्स आपको स्टार्टिंग सेवन के लिए देना ही है, साथ ही साथ आप सात प्लेयर्स को एक्स्ट्रा प्लेयर्स में इंक्लूड करना है। तो सेवन प्लस सेवन का कॉम्बिनेशन होगा। Pro kabaddi season 9 से हमें देखने को मिला है, जो most of the kabaddi fans ने नोटिस नहीं किया है। अब इससे बेनिफिट क्या होगा इसके बारे में बात किया जाए तो जो कोच है वो यहाँ पे पूरा स्टार्टिंग सेवन चेंज कर सकते हैं इस नए रूल के कारण। एंड आखिरी रूल की बात की जाए तो आखिरी ये चेंज देखने को मिला कि ज्यादा सब्स्टिट्यूट आप कर सकते हो। पहले क्या था कि आप टोटल पांच ही सब्स्टिट्यूट कर सकते हो गेम के दौरान एंड साथ ही साथ एक हाफ टाइम के दौरान कर सकते थे, लेकिन अब यहाँ पे जो टीम है सात सब्स्टिट्यूशन कर सकती है एंड साथ ही साथ एक हाफ ब्रेक के टाइम कर सकती है। एंड एक और चीज, स्ट्रेटेजिक टाइम आउट के दौरान भी जो टीम है यानी कि कोच है वो यहाँ पे अपने प्लेयर्स को सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। तो यही तीन नए चेंजेस थे जो Pro Kabaddi Season 9 में हुआ था, जो मोस्ट ऑफ द फैंस ने नोटिस नहीं किया था। एंड एक और चीज, पहले क्या था कि जब भी कोई प्लेयर रेड करने जाता था तो जो कोच है वो यहाँ पे बात नहीं कर सकते थे, लेकिन सीजन 9 से ये है कि मान लो रोहित गुलिया रेड करने गए तो पटना पायरेट्स के जो कोच है वो जाके बाकी छह प्लेयर से डिस्कस कर सकते हैं मैच के दौरान ही, जो मोस्ट ऑफ द फैंस पिछले बार Pro Kabaddi का मैचेस लाइव देखते थे तो नोटिस किए होंगे। तो ये इसमें से कुछ चेंजेस आपको पता थे, कुछ चेंजेस नहीं पता थे, मैंने आपको बता दिया। एंड जो सबसे पहले बताया कि कुछ नए बदलाव जो हमें इस बार देखने को मिले हैं, कौन सा चेंजेस से आप ज्यादा खुश हो आप कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड कल से शुरू हो रहा है थर्टी सेवेंथ नेशनल गेम्स, जिसमें हमें प्रदीप नरवाल एंड बहुत सारे Pro Kabaddi के स्टार्स एक्शन में देखने को मिल जाएंगे। क्या है, कब से शुरू होने वाला है, कहां पे आप लाइव देख सकते हो, वो जानने के लिए आप लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड चैनल का रिसेंट वीडियो आपको राइट साइड पे देखने को मिल जाएगा। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.